हेलो, नमस्कार, स्वागत है आप सबका। 5 जुलाई 2020 की शाम, संडे, और हमने आपसे बात की थी, हम टॉपिक फ़ूड एलर्जीज के ऊपर हमने आज बात करेंगे कि खाने में कौन सी चीज़ों से लोगों को एलर्जी होती है और वीट के क्या इफेक्ट्स हैं, गेहूँ खाने का स्वास्थ्य पे क्या इफेक्ट पड़ रहा है। तो इसकी जो रिसर्च चालू हुई उसमें तो हमने पहले गेहूँ का इतिहास देखना शुरू किया और ये बड़ी इंटरेस्टिंग जर्नी हो गई। थोड़ा सा डिटोर हो गया है। तो वीट की जो इतिहास देखने हम गए, history of wheat, how it originated, how it became a staple food, how it has become such a vital part of our day to day life and eating habits. तो फिर मैंने सोचा कि जब भी हम वैदिक काल था, जब भी हमारे यहाँ मतलब सभ्यता की शुरुआत हुई थी, तो उस समय से ओरिजिनली लोग क्या खाते थे, किस तरह का खाना था उनका। तो इसी सिलसिले में एक बड़ी इंटरेस्टिंग आर्टिकल पढ़ने को मिली और एक काफ़ी अनुभवी महिला रिसर्चर हैं, उनकी आर्टिकल पढ़ी, उनकी किताब भी है, उनका नाम है डॉक्टर कॉलिन टेलर सेन। अभी डॉक्टर कॉलिन टेलर जो हैं ये कलिनरी हिस्टोरियन हैं, तो ये शिकागो में बेस्ड हैं, 74-75 इयर्स की एज है उनकी। उन्होंने एक बड़ी फेमस किताब लिखी थी, feasts and fast in India, a history of foods in India. तो मैंने सोचा एक बार इसमें थोड़ी सी डीप डाइव करते हैं और आप सब लोगों से वो शेयर करते हैं कि ये खाने की जर्नी कैसे कैसे बढ़ी है, क्या-क्या चीज़ें हम नेचुरली इनहेरेंटली अपने यहाँ इंडिया में खाते थे और कैसे कैसे बाद में परिवर्तन हुए हैं। उसके बाद आगे की सीरीज में जब भी हम बात करेंगे तो हम आपसे अगर आज समय मिला तो हल्के से फूड एलर्जी को छुएंगे, लेकिन वीट का जो इम्पैक्ट है ये काफ़ी इंटरेस्टिंग निकल के आया, वो हम आपसे डिटेल में शेयर करेंगे कि जो ग्लूटेन एलर्जी होती है लोगों को और जो सीलिक डिसीजेस होते हैं, बाकी जो गेहूं में किस तरह की परिवर्तन आई और आज वो जिस मुकाम पे गेहूं पहुंची है, हमें खाना चाहिए कि नहीं खाना चाहिए। तो सवाल अभी यहाँ पे ये आ गया। तो हम बात की शुरुआत करते हैं डॉक्टर कॉलिन टेलर जो कलिनरी हिस्टोरियन हैं उनके रिसर्च से। और डॉक्टर कॉलिन टेलर का कहना है कि भारत में 70% तक जो कैलोरिक इंटेक है, जिससे हमें खाना मिलता है, खाने में जो ऊर्जा हमें मिलती है 70% कैलोरीज वो ग्रेन से मिलती है। तो चाहे वो गेहूं हो कि चावल हो कि मक्का हो या मिलेट हो, उनसे आता है। अभी करीब आज से बारह हज़ार साल पहले मतलब बहुत पुरानी बात है, आज से करीब बारह हज़ार साल पहले द फर्टाइल क्रेसेंट नाम की जगह है। ये आपको क्या बताऊँ, ये मिड ईस्ट में, मिडिल ईस्ट में है, जहाँ पे ये हिस्टोरियंस का मानना है कि सबसे पहले मानवता ने मानव ने वहाँ पे एक जगह सेटल हुए, अपनी जो कबीले वाली जो आदत थी कि ट्रैवल करना, एक जगह से दूसरी जगह जाना, शिकार करना, उसमें थोड़ा परिवर्तन लाया और बोले नहीं हम खेती करेंगे। तो जब भी ये खेती करेंगे और एक जगह सेटल हुए, तो जिस जगह पे सेटल होकर खेती की शुरुआत हुई थी, ये आपकी मेसोपोटामिया, इजिप्ट, इनके बीच में है। वहाँ द फर्टाइल क्रेसेंट में बार्ली की खेती होती थी। अब बार्ली की खेती इंटरेस्टिंगली बलूचिस्तान में भी पाई गई। तो वहाँ से बलूचिस्तान आया। बलूचिस्तान तभी एक खास जगह का नाम लूँगा, मेहरगढ़ नाम है विलेज का, एक गाँव है, ये पाकिस्तान के अंदर आता है बलूचिस्तान में, जहाँ पे सिंधु घाटी सभ्यता के अवशेष मिले। एज लेटेस्ट एज 1974 में एक्सकेवेशन हुई, जो खुदाई हुई, तो उसमें सिंधु घाटी सभ्यता से जुड़े हुए बहुत सारे अवशेष मिले। वहाँ पे मेहरगढ़ में बार्ली पाई गई। वहाँ मेहरगढ़ में आ, मिट्टी के पके हुए बहुत अच्छे अच्छे बर्तन पाए गए। वहाँ मेहरगढ़ में आ, बहुत सुंदर सुंदर मूर्तियाँ मिली, जो कि आप चाहें तो आप देख सकते हैं, उनको मैं लिंक भी शेयर कर दूँगा मेहरगढ़ के ऊपर में। तो सोचिए वहाँ जो इजिप्ट से शुरुआत हुई थी, वहाँ से मेहरगढ़ सिंधु घाटी सभ्यता तक ये बार्ली पहुँची। तो बार्ली के कंजम्पशन की बात सिंधु घाटी सभ्यता में की गई है। 3000 से 1500 ईसा पूर्व की बात कर सकते हैं। टोटल कुछ एक 1500 अलग अलग गाँव हैं जो कि देखे गए हैं, साथ में पाँच बड़े शहर देखे गए। अब सिंधु घाटी सभ्यता जो ये हजारों स्क्वायर किलोमीटर में फैली हुई थी, मतलब आप एक तरह से मोहनजोदारो जो हैं और हड़प्पा, ये तो दो बड़ी शहर थे, बाकी छोटे-छोटे शहर भी देखे गए थे। हालाँकि इंटरेस्टिंगली अब ये पूरा डेजर्ट है, जो सभ्यता वहाँ पे थी अभी पूरी की पूरी वो वहाँ पे आपको रेगिस्तान ही रेगिस्तान मिलेगी। हालाँकि वहाँ पे आपको सिंधु घाटी सभ्यता के दौरान भी गेहूँ और बार्ली देखा गया। और मुकेश सिंह जी स्वागत है आपका। आ, और साथ के साथ गेहूँ और बार्ली के साथ तंदूर देखी गई। एक जो कुकिंग में जैसे हम आजकल तंदूरी रोटी चलती है, तो तंदूर का भी वहाँ पे अंश देखा गया। तो आ, साथ में ऐसे भी कुछ उपकरण मिले कि लोग समझ पाए कि बार्ली को और गेहूँ को आज से ये कितने साल हो जाएँगे, चार पांच हजार साल पहले भी वहाँ पे उसको पीसा जाता था और उसको बेक करके खाते थे। हालाँकि इंटरेस्टिंग बात है, उस समय में कोई चीनी नहीं थी। वैदिक काल में हड़प्पा मोहनजोदड़ो की सभ्यता में चीनी नहीं थी, तो मीठे के लिए क्या इस्तेमाल होता था? शहद का इस्तेमाल होता था। मीठे के लिए खजूर का इस्तेमाल होता था।
खजूर से बना हुआ जो गुड़ होता है उसका इस्तेमाल हो रहा था। अंगूर है, एप्पल है, ये पाए गए हैं, प्लम पाया गया है, एप्रिकॉट पाए गए हैं, पिस्ता मिला है वहाँ, वॉलनट्स मिले हैं, अखरोट जो होता है वो देखा गया है, बादाम देखा गया है, आमंड्स देखे गए हैं और पाइन नट्स देखे गए हैं। साथ के साथ मोहनजोदड़ो की सभ्यता के समय में भी वहाँ पे भी दाल पाए गए हैं। कौन से कौन से? मटर, आ, आपका ये काबुली चना जो है वो आ, काली वाली और जो आ, हरा हरा चना है वो पाया गया है, नारियल पाया गया है, बताइए, केला, कटहल और उसी समय के दौरान भारत के पूर्वी हिस्सों में यहाँ तक कि अलग अलग तरह के सिट्रस फ्रूट पाए गए हैं। तो मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगी ये बात कि सोचिए हमारे जो इतने पुराने पूर्वज थे वो कैसे कैसे और किन किन चीजों को खाते और इस्तेमाल करते थे। थैंक यू बाबा। कटारिया साहब, स्वागत है आपका। सिंधु घाटी की सभ्यता में जो हमारे पूर्वज थे वो खाने में समुद्री नमक का और साथ में जो पत्थर से नमक निकलता है रॉक सॉल्ट, उसका भी इस्तेमाल करते थे। आ, खाना पकाने के लिए मक्खन का इस्तेमाल देखा गया है, सरसों के तेल का इस्तेमाल देखा है। हालाँकि सबसे पहले जो इस्तेमाल शुरू हुआ था तेल के लिए वो था तिल के तेल का, वैदिक काल में भी। दूध के लिए ज़्यादातर भैंस का दूध इस्तेमाल किया जाता था और साथ में जहाँ भी ये जो शहर थे वहाँ पे बकरियाँ और भेड़ देखे गए। तो बकरियों से एक सीधा सीधा मीट मिलता था और साथ में जो शीप हैं उनसे ऊन मिलती थी। यहाँ तक एक और इसी आर्टिकल में बताया गया है कि करीब 2000 ईसा पूर्व में वहाँ उस सभ्यता में चिकन भी पाई गई, मुर्गी भी थी, और ये कहते हैं कि वहीं से मुर्गी का पूरे दुनिया में फैलना हुआ है। तो ये तो हो गई मोहनजोदारो और हड़प्पा की तरफ की बात। तो साउथ इंडिया में क्या चल रहा था? तो गोदावरी वैली जो है, कृष्णा गोदावरी वैली है, वहाँ पे 2800 से 1200 ईसा पूर्व तक दाल देखा गया कि दाल है, मिलती है और मोटे वाले अनाज मिलते हैं, मिलेट्स जैसे ज्वार, बाजरा, ये सब है, वो देखा गया। इंटरेस्टिंग चीज है, उसमें ये भी पाया गया कि काफी यंत्र मिले, उपकरण मिले जिसमें कि अनाज को पीसने और उसको बॉयल करने की अंश जो है लक्षण देखने मिलते हैं। तो ये डॉक्टर कोलिन टाइलर साहब का, मैडम का बोलना है कि लगता है उस समय ही वो डोसा, इडली, वड़ा बनाने का जो सिलसिला है शायद तब से शुरू हो गया होगा। अब जो हमारा पश्चिम भारत है, वेस्टर्न इंडिया, जहाँ पे अभी हम रह रहे हैं, यहाँ पे मोटे अनाज, सोरगम, कोडो, बाजरा, फिंगर मिलेट, लिटिल मिलेट, ये सब पाए गए। 1970 के दशक के आने के पहले तक भारत में मिलेट प्रोडक्शन ठीक ठाक थी और कंजम्पशन भी चल रही थी। बट 1970 के बाद गेहूँ बहुत तेज़ी से आगे बढ़ा और ये जो भी आ, हमारे जो आ, यहाँ के जो अनाज थे जो ट्रेडिशनल अनाज थे उनकी कंजम्पशन कम होने लगी और मिलेट बाजरा नाचनी ये सब जो मिलेट फैमिली के जो अनाज हैं उनकी प्रोडक्शन कंजम्पशन दोनों कम हुई। हालाँकि वो दोनों ग्लाइसेमिक इंडेक्स में कम होते हैं। तो आज डॉक्टर्स कई डायबिटिक लोगों को बोलते हैं कि आप मोटा अनाज खाइए। अब गेहूँ क्या था? गेहूँ ज़्यादा मीठा था और ज़्यादा सॉफ्ट भी था उसका आटा। तो लोगों को स्वाद उसका जम गया और धीरे धीरे हमारी ओरिजिनल जो चीज़ थी वो निकल के और गेहूँ उसकी जगह पे आ गई। गेहूँ के बारे में बात करेंगे आपसे और। हालाँकि अगर हम अपने hi thank you Mukesh ji. अगर हम अपने पूर्वी और दक्षिणी भारत को देखें तो खाने में मेनली अनाज में आप राइस ही देखेंगे कि चावल का बहुत ज़्यादा तो चाहे आप केरला में चले जाएँ, वहाँ भी चावल चलती है और चाहे आप वेस्ट बंगाल चले जाएँ, आसाम चले जाएँ तो वहाँ भी चावल ही चलती है। यहाँ तक साउथ में बहुत दिनों तक लोगों को चपाती, रोटी नहीं खाते थे, अभी धीरे धीरे उन्होंने भी डॉक्टर्स की सलाह पे खाना चालू कर दिया। हालाँकि सही है कि गलत, ये हम वीट के बारे में स्पेसिफिकली बात करेंगे तब आएँगे। अभी ये चावल है, ये कहाँ से ओरिजिन हुई? तो इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन है। आ, बहुत सारे हिस्टोरियंस मानते हैं कि पर्ल रिवर वैली चाइना में चावल की शुरुआत हुई थी आ, कुछ दस हज़ार से आठ हज़ार ईसा पूर्व में। दो तरह के चावल देखे गए हैं इंडिका जो लॉन्ग राइस होती है और छोटी वाली जापानिका बोलते हैं ये तो जापान और इंडिया। हालाँकि तीन हज़ार ईसा पूर्व में आ, ये जो चावल है ये चाइना से लेके पूरे Bharat South East Asia Indonesia Nepal सब जगह पे ये ओरिजिनल चावल की खेती देखी जाए। मैं ओरिजिनल क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि गंगा की सभ्यता में, गंगा की घाटी में चौसठ सौ बीसीई में लाहुरा देवा नाम की एक गाँव है यूपी में, जहाँ पे खुदाई में चावल पाया गया। ये ओरिजिनल चावल जैसा अभी देख रहे हैं वैसा नहीं, बट चावल के पूर्वज जैसे कुछ एक मोटा सा चावल पाया गया और वहाँ पे बर्तन भी पाए गए। तो थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल है कि ये चावल की शुरुआत चाइना से हुई कि चावल की शुरुआत इंडिया से हुई थी। दाल जो है, दाल भी पाई गई पूरे सिंधु घाटी सभ्यता में और ये भी एविडेंस देखा गया कि दाल और चावल को मिला के एक न्यूट्रिशियस मील बनाते हैं हम भारत में बहुत जमाने हज़ारों साल से, वो है खिचड़ी। तो ये आश्चर्य की बात नहीं कि खिचड़ी को इंडिया का नेशनल फ़ूड रिकमेंड किया गया है। हाय अंचल, स्वागत है आपका।
अभी देखिए, अरहर दाल की ओरिजिन कहाँ हुई? तो बोलते अरहर दाल की शुरुआत हुई है सेंट्रल भारत मतलब जो हमारा बीच का जो एमपी और महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ के इलाके हैं। उड़द मूंग की शुरुआत हुई है साउथ इंडिया में। चना, मसूर, मटर, इनकी शुरुआत बोलते हैं ये वेस्ट एशिया से। हमारे यहाँ नहीं, वेस्ट एशिया से सिंधु घाटी सभ्यता में आई है। अभी इस आज की जो बात है, इसमें आपको इतनी आश्चर्यजनक चीज़ें पता चलेंगी कि जिन खाने की चीज़ों को हम अपना इनहेरेंट मानते हैं, आपकी बहुत सारी भ्रांतियाँ टूटेंगी आज। तो ध्यान से सुनिएगा इसको। अभी देखिए, सेम, जो सेम की सब्ज़ी होती है, बोरा अलग अलग तरह के जो मटकी होते हैं और ये सब बताते हैं अफ्रीका से आई, सवाना के जंगलों से 2000 साल पहले वो साउथ इंडिया आई और फिर धीरे धीरे करके आगे बढ़ी है। अब आगे बात करते हैं मसालों की, तो भारत में टोटल 109 मसालों की प्रजातियाँ अलग अलग पाई जाती हैं। लेकिन अगर आप वैदिक काल में देखने जाएँ तो उस समय आपको जिंजर, टर्मरिक मतलब अदरक हो गया, हल्दी हो गई, इमली है, काली मिर्च है, करी के पत्ते हैं, पिपली, गाँव में मैं, मैं मसाले में पिपली देखा करते थे, वो पीपली है, बरी वाली काली इलायची है और तुलसी, ये चीजें पाई गई हैं इवन पुराने समय में भी। अभी यहाँ तक कि ये जो मेहरगढ़ की जो सभ्यता है वहाँ पे खुदाई में ये पता चला कि अब खुदा देखिए साइंटिस्ट कैसे करते हैं, तो जो इंसान है उनके दांत और वो जो जानवर उनके आजू बाजू तो गाय रहते थे उनके दांत में भी अवशेष निकाल के देखा गया। और जैसे आजकल गाँव में जो आपके घर में खाना बच जाता है तो उसको ट्रेडिशनली हम गाय को खिला दिया करते थे, तो पहले भी खिलाया करते थे। तो गाय के दांत के अवशेष से जो चीजें निकली उसमें से हल्दी, काली मिर्च, अदरक और लहसुन के अंश पाए गए। मतलब उस समय में भी एक जो करी बनती थी, एक सब्जी बनती थी, उसमें भारत में इन चीजों का इस्तेमाल होता था। कितनी इंटरेस्टिंग बात है। जैसे हमने पहले बताया सेसमी सीड ऑयल, तिल के तेल का इस्तेमाल वो देखा गया था। अभी कुछ जो मसाले हैं वो पश्चिमी एशिया से हमारे यहाँ आए। अब जैसे अरब की तरफ से जो आए तो उसमें क्या क्या आया, जीरा आया। आ, तो जीरा हमारा नहीं है, यहाँ का इंडिया का ओरिजिनल। फेनुग्रीक आई, जिसको आप क्या मेथी बोलते हैं, आ, सरसों आई, केसर आया और धनिया भी आया। ये सब हमारे <laughs> ओरिजिनल नहीं है। श्रीलंका से दालचीनी आई, सिनेमन जो होती है वो श्रीलंका से आई, और कत्था साउथ एशिया से आया।
एक और झटके वाली बात, मैं काफ़ी लौंग खाता रहता हूँ। लौंग और नटमेग ये आए इंडोनेशिया से। यहाँ तक कि प्याज जो है वो भी साउथ ईस्ट एशिया से आई हमारे यहाँ। पान, कसेली ये साउथ ईस्ट एशिया से आए, जिसको अभी हम पूरी तरह से भारतीय हमने बना लिया, शायद वो लोग भूल गए होंगे, बट भारत में तो पान और खासकर नॉर्थ में तो काफ़ी, साउथ में भी खाते, कम खाते हैं, बट पूजा में और देखा है मैंने चेन्नई में भी अगर आप सरवना भवन अगर में खाने जाएँ तो आपको खाने के बाद एक पान का बीड़ा दिया जाता है, महाराष्ट्र में भी मिलती है। अब तो बात यह है तो फिर क्या कुछ ऐसी सब्जियाँ हैं जो खाली यहीं की हैं, ओरिजिनल है? तो टिंडा है, कुमरा है, परवल है, लौकी है, क्योंकि इनका अंग्रेजी नाम नहीं है तो ये रिसर्चर्स का बोलना है कि ये लगता है पूरी पूरी तरह से यहीं की पैदाइश है। हालाँकि जामुन बेल भी देखा गया, इवन वैदिक काल में भी जामुन और बेल का, बेल की शरबत जो आप लोगों में से कुछ लोगों को मालूम होगा, तो वो भी देखा गया है। सबसे बड़ा जो आदान प्रदान हुआ है और मसालों के आने का और जाने का, ये हुआ है 1600 शताब्दी, मतलब आज से केवल 400 साल पहले क्रिस्टोफर कोलंबस जब ही आए हैं साउथ अमेरिका से, तो अपने साथ वो बहुत सारी चीजें लेके आए और वो चीजें धीरे धीरे भारत में भी ट्रॉपिकल, तो जो आप देखिए जो सदर्न अमेरिका की जो इस तरह की वातावरण है, उसी तरह की वातावरण हमारे इंडिया में भी है, तो वो चीजें यहाँ पे बहुत अच्छी तरह से सेट हो गई। और उसमें क्या क्या चीजें हैं, आश्चर्य लगेगा आपको। पपाया, पपीता हमारा नहीं है, अमरूद सदर्न अमेरिका से आया, चीकू जिसको हम सपाटू बोलते हैं वो आया, एवोकैडो आया, और तो और जाइए जनाब, आलू भी हमारा नहीं है, आलू भी सदर्न अमेरिका से आया है, टमाटर वहाँ से आया है, पाइनएप्पल, अनानास अमेरिका से इंडिया में आया है, काजू अमेरिका से इंडिया में आया है। इन सबको छोड़ दीजिए, जिस चीज के लिए पूरे दुनिया में भारत का नाम लिया जाता है कि भारत के लोग मिर्ची खाते हैं, बहुत खाते हैं, मिर्ची भी हमारी नहीं है। तो लाल वाली मिर्ची है वो भी साउथ अमेरिका से आई। तो मतलब अगर आप ये सोच कर देखें कि मुगल काल में जब भी ये 1600 से पहले, तो उस समय वो आलू नहीं खाते थे, उस समय उनके पास मिर्ची नहीं थी, उस समय टमाटर नहीं थे, उनको पता ही नहीं होगा टमाटर क्या होता है, उनको उस समय अमरूद नहीं पता होगा। ये धीरे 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 करके बाद में जाके पूरी इंडिया में ये सब चीजें छा गई हैं। तो कुछ चीजें ऐसी है कि जो भारत से भी बाहर गई हैं, तो हाँ गई हैं बिल्कुल। आम यहाँ से गई है, जो आम है आज पूरे ज़्यादातर जितने भी ट्रॉपिकल कंट्रीज है वहाँ पे आपको मैंगो मिल जाएगी, बट ये भारत से गई है। केला हमारे यहाँ से गई है। और एक तरह से आप गौर करें तो आप देखेंगे कि हमारे यहाँ जो हिंदू पूजा पद्धति है उनमें अक्सर इन चीज़ों का इस्तेमाल आप देख लेंगे। आम के पत्ते का इस्तेमाल देख लेंगे, केले के पत्ते का इस्तेमाल, नारियल का इस्तेमाल, नारियल हमारा है, हालाँकि इसमें मैं आगे एक और डेटा शेयर करूँगा।
कद्दू, ये कटहल हमारे यहाँ इनहेरेंटली पाया जाता तो हमारे यहाँ से कटहल पूरी दुनिया में फैला। एक और चीज जो पूरे दुनिया को भारत ने गिफ्ट दी है वो है चीनी। तो इवन जब ईख है और चीनी वो इंडिया से पूरी दुनिया में फैली है। अब रही बात केले की, तो केले में थोड़ा डाउट है। ये कुछ लोगों का बोलना है कि न्यू गिनी में पैदा हुआ और इवन जो शुगर केन भी है वो भी शायद वहाँ से धीरे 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 आगे बढ़ी है और इंडिया तक पहुँची है। अभी एग्जैक्टली अगर बात करें कि आ, ये तो हो गया खाने के आने जाने के बाद, उसके बाद उस समय वैदिक काल में लोग स्पेसिफिकली क्या खाते थे, तो जैसा मैंने पहले बताया बार्ली देखी गई, दाल देखी गई है, एक रेसिपी भी मिली है ऋग्वेद में जिसका नाम है अपूपा। अपूपा क्या है, ये बाद में होते होते जिसका नाम पुआ पड़ गया। तो इसमें देखा गया कि बार्ली को पीस करके उसका आटा बनाते थे और उसमें शहद मिलाते थे जिससे मिठास आती थी और फिर उसको घी में भूना जाता था। तो बताइए, ये वैदिक काल की मिठाई है, वो तब से चली आ रही है। एक और चीज पता वहाँ देखी गई है, सख्तू बोलते थे उसको। अब सख्तू क्या थी, बार्ली को पीस के उसका जो आटा होता था उसको सख्तू बोलते थे। बाद में ये आज के बिहार में आपको चने का सत्तू मिल जाएगा, तो शब्द वो शक्तू यहाँ सत्तू आ गया, चने में आ रहा है। कुछ और चीजें भी खाने की इंटरेस्टिंग थी, जैसे दूध और दही का इस्तेमाल देखा गया है। दूध से दही बनाना भी सिंधु घाटी सभ्यता को लोगों को मालूम था। और बार्ली को, जय को, जौ को और दूध को मिला करके ओडाना नाम का एक खाद्य पदार्थ बनता था। दही, बार्ली और शहद मिला के करम्बा नाम की एक चीज खाते थे वो लोग, जिसका वर्णन आपको ऋग्वेद में भी मिलेगा। इनफैक्ट वो करम्बा अभी भी गुजरात में उसके नाम की एक रेसिपी चल रही है अभी भी। इनहेरेंटली घी देखी गई वैदिक काल में, मस्टर्ड देखा गया, आ, ये आ, आ, हल्दी देखी गई है, बड़ी वाली पेपर देखी गई है जो पीपली जिसको बोलते हैं, आ, आ, करवा ऑरेंज देखा गया है, तिल का तेल देखा गया है। और ये भी पाया गया कि वहाँ तेल निकालने के लिए जानवर के इस्तेमाल करके तेल निकालते थे, तो कोल्हू भी पाई गई है सिंधु घाटी सभ्यता के दौरान। फल और सब्जियाँ कौन सी मिली हैं, तो उनको वहाँ पे बेर मिला है, तीन तरह के बेर मिले हैं सिंधु घाटी सभ्यता में। बेल का फल मिला है। तो अभी अब बेल को भी अगर आप जोड़ के देखें तो अब हमारी पूजा पाठ में खासकर शिव की पूजा में बेल का महत्व बहुत है और बेल तब से चला आ रहा है। खजूर मिला है, खजूर पाया गया, आंवला पाया गया है, आम पाया गया है, खीरा ककम्बर थैंकफुली वो हमारा है, वो पाया गया है। आ, कमल के डंठल का आ, खाने में इस्तेमाल पाया गया है, कमल के रूट का जड़ का इस्तेमाल पाया गया है खाने में। लौकी मिली है, करेला मिली है और सिंघारा जो पानी में वाटर चेस्टनट होते हैं वो भी पाए गए हैं।
तो यहाँ तक कि और मीट खाने का भी जो मांस जो खाते थे सिंधु घाटी सभ्यता के दौरान तो उनमें बड़ा इंटरेस्टिंग सा कुकिंग टेक्निक देखा गया है कि वो ओपन फायर के ऊपर में पिट बनाते थे और एक तंदूर जैसी भी चीज़ थी जिसमें कि जो शिकार करके मीट आती थी उसको रख के पकाया जाता तो एक तरह से जो ओरिजिनली कबाब टाइप की जो खाने की जो शुरुआत है वो उस समय देखी गई। तो ये तो बात हो गई खाने की हिस्ट्री के बारे में और मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ डॉक्टर कॉलिन टाइलर मैडम साहब का कि उन्होंने इतनी अच्छी रिसर्च करी बहुत सारा समय लगा, बहुत सारा टाइम गया होगा उनका ये सब करने में। अभी आते हैं हम वापस थोड़ी सी बात करें वीट की, गेहूँ कहाँ से आई? तो गेहूँ जो है ये ट्राइटिकम एस्टिवम नाम का पौधा है, करीब 9600 बीसी में वहीं फर्टाइल क्रिसेंट में इसकी शुरुआत हुई थी। आज के डेट में अगर आप देखने जाएँ तो दुनिया में पैदा होने वाली अनाजों में सबसे ज़्यादा ज़मीन गेहूँ के अंदर में लगी हुई है। टोटल दुनिया भर में ग्लोबल फ़ूड के तौर पे इसको माना जाता है। सात सौ बहत्तर मिलियन टन की पैदाइश है हर साल की। आ, क्या हम गेहूँ की पैदाइश में हैं? तो हाँ, चाइना नंबर वन पे है, उसके बाद इंडिया आती है, फिर रशिया है, यूएसए है और फ्रांस है। हालाँकि हम जब भी गेहूँ के बारे में डिटेल अगले दिन बात करेंगे तो आपको बताएँगे कि आ, शायद पर कैपिटा जो पर कैपिटा कंजम्पशन भी हमारा कम है वेस्टर्न कंट्रीज के मुकाबले में गेहूँ का। दूसरी बात, आ, हमारी जो पैदावार है वो भी पर हेक्टेयर बाकी कंट्रीज से कम पाई गई, कम देखी गई है। तो ये तो थी खाने की शुरुआत जो वैदिक काल से होते होते आगे कैसे बढ़ी और हम कहाँ तक पहुँचे। और आपसे अभी एक बात करते हैं जो आज की टॉपिक हमने बताई थी, फ़ूड एलर्जी। तो ये बेसिकली फ़ूड एलर्जी होती क्या कि आप कुछ ऐसी चीज़ खाएँ जिसको आपकी बॉडी आपके शरीर के बाहर का दुश्मन मान के उसके ऊपर अटैक कर ले। अभी मुझे होती है एक चीज़ से एलर्जी और वो है ड्रमस्टिक, जिसको आप मोरिंगा बोलते हैं, जिसको हमारे यहाँ सहीजन बोलते हैं। उसको अगर सा, सांभर में डाला जाता है बहुत कॉमनली, तो जब भी हम साउथ इंडियन जगहों पे खाना खाने जाते हैं तो एकदम ध्यान रहता है कि सांभर से बच के रहें, क्योंकि ड्रमस्टिक खाई और एक 25 से 30 मिनट के अंदर में सांस लेने में तकलीफ होती है, बॉडी में अलग अलग सूजन होती है, नॉड्यूल्स बढ़ने लगते हैं। ये कुछ लक्षण होते हैं, जैसे स्किन रैश होना, जीभ फूल जाना, सांस लेने में तकलीफ, छींके आना, ये सब कुछ लक्षण एलर्जी के हो सकते हैं। ये क्या है allergy? Abnormal response to any kind of allergen जो बाहर से आती है। अब मैंने देखा, देखिए ग्लोबल डेटा बहुत होती है कि यूएसए में क्या एलर्जी होती है, यूके में मतलब उस पर ध्यान नहीं देते, हम ध्यान देते हैं कि इंडिया में किन खाने की चीज़ों से फ़ूड एलर्जी लोगों को होती है। तो भारत की अगर डेटा की बात करें तो हर साल तीस हजार इमरजेंसी में लोग एडमिट होते हैं फ़ूड की एलर्जी से। नमस्कार पवन जी, स्वागत है। जिसमें से 100 से 200 लोग फ़ूड एलर्जी से भारत में हर साल मरते भी हैं। वैसे अपने यहाँ रिपोर्टिंग कम होती है थोड़ी। और सबसे कॉमन जो फ़ूड एलर्जी देखी गई जिन चीज़ों में उनमें से 160 खाने के मटेरियल्स हैं जिनको लिस्ट किया गया है, आइडेंटिफाई किया है कि ये एलर्जेंस हैं और उनको प्रायोरिटी फ़ूड एलर्जेंस में शामिल किया गया है। अब अब मैं आपसे बताने वाला हूँ जल्दी जल्दी में कि कौन सी एक 10-12 चीज़ हैं जो सबसे ज़्यादा खाने में एलर्जी पैदा करती हैं। बट उसके पहले मैं आपको थोड़े से लक्षण बताना चाहूँगा कि आप अपने बच्चों में, खुद में या किसी और को भी देखें और आपको इसके लक्षण लगे तो आपको ये सोचना चाहिए कि हो सकता है इसके पीछे कहीं फ़ूड की एलर्जी तो नहीं है। और आजकल बड़ी सिंपल सी टेस्ट आ गई हैं, इम्यूनोग्लोबुलिन बेस्ड बेस्ड टेस्ट होते हैं जिसमें एलर्जोलॉजिस्ट जो होते हैं वो एक्चुअली आपको पिन पॉइंट करके बता देंगे कि आपको खाने के इस आइटम से एलर्जी है। तो एलर्जी के बारे में बोला जाता है कि किसी को किसी भी चीज़ से एलर्जी हो सकती है, सूरज के नीचे जितनी चीज़ें हैं उनमें से किसी चीज़ से एलर्जी हो सकती है, सूरज से भी एलर्जी हो सकती है। तो कुछ लोग हैं जिनको कि सूरज की रोशनी में जाने से, लुपस वाले लोग, उनको सूरज की रोशनी से भी एलर्जी होती है। तो अगर आपको आपका जो एलर्जन मालूम है कि आपको किसी से एलर्जी होती है तो आप उससे बच सकते हैं, लेकिन अगर आपको नहीं मालूम है तो लाइफ बहुत डिफिकल्ट हो जाती है। एलर्जन मालूम करना, आपको पता ही नहीं चला कि तबीयत क्यों खराब हो रही। तो कुछ सिम्टम्स आपको बताता हूँ। टिंगलिंग होना मुँह में और खुजली का जैसा अनुभव होना मुँह में, ये एलर्जी के लक्षण हो सकते हैं। हाइव्स, चकत्ते हो जाना, रैशेज हो जाना, खुजली होना, कुछ लोगों में एक्जिमा होना, ये भी फ़ूड एलर्जी के लक्षण हो सकते हैं। स्वेलिंग ऑफ द लिप्स, ये होठ फूल जाते हैं, चेहरा फूल जाता है, जीभ मोटी हो जाती है, गर्दन फूल जाता है और शरीर के अलग अलग जगहों पे भी, तो मेरा कभी इधर फूल जाएगा, कभी इधर, सांभर खाने के बाद सांस लेने में जरूर तकलीफ होती है। आ, कुछ लोगों में नाक बहने लगती है और नाक जाम भी हो जाएगी, सांस लेने की तकलीफ वो मुझे होती है। और ड्रमस्टिक खाने के एक 15-20 मिनट के अंदर में अगर मैंने सिट्रिजिन नहीं ले ली तो फिर वो बहुत जल्दी डिटेरियोरेट होती है, आवाज़ बदल जाती है। कुछ लोगों में एब्डोमिनल पेन, पेट का दर्द देखा गया है, बच्चों में भी डायरिया के लक्षण देखे गए, नौसिया, वॉमिटिंग देखी गई है। तो कोई खास चीज खाने के बाद अगर बच्चों में इस तरह के लक्षण आए तो आपको देखना चाहिए, चेक करना चाहिए कि ये किसी फ़ूड एलर्जी के लक्षण तो नहीं लग रहे हैं। कुछ लोगों को डिजीनेस होती है, चक्कर जैसा आता है, कुछ लोग हल्का लाइट हेडेड फील करते हैं, कुछ तो बेहोश भी हो जाते हैं एलर्जिक रिएक्शंस में। और जो सबसे आखिर वाली बात है, लेकिन जो सबसे खतरनाक, जिसको हम बोलते हैं एनाफिलैक्सिस। अब एनाफिलैक्सिस क्या है? ये बॉडी इतनी वायलेंटली उसमें रिएक्ट करती है उस एलर्जी की स्टेट में कि सांस लेने में तकलीफ होती है, गले में चोकिंग सेंसेशन होती है, ब्लड प्रेशर बहुत और ब्लड शुगर फटाक से नीचे गिरता है। उस समय अगर बहुत जल्दी मेडिकल सुविधा ना मिले तो ये जानलेवा भी हो सकता है।
अभी भारत में सबसे ज़्यादा एलर्जी पैदा करने वाली चीज़ों में सबसे नंबर वन है, वो है दूध, मिल्क। और खासकर बच्चों में होता है, तब होता है जब वो दूध गाय का नहीं पी रहे हो तो भी माँ ने डेयरी में कुछ चीज़ें ऐसी खाई जो बच्चे के पेट में तकलीफ़ पैदा करती है। हालाँकि ये जो गाय के दूध की एलर्जी है, ये धीरे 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 समय के साथ लोग इससे निकल जाते हैं, निकल पाते हैं। दूसरी सबसे कॉमन एलर्जी है, वो है पीनट्स एलर्जी। अच्छा, गाय के दूध वाली एलर्जी अभी बहुत सारे डॉक्टर्स जिनको पता चल गया है, एलर्जन देख पाए हैं, तो हमारे तो चिंता हो जाती है कि बच्चा दूध नहीं पिएगा तो कैसे बड़ा होगा। तो डॉक्टर्स भी अभी सलाह देते हैं कि अगर बच्चे को एलर्जी है और बेसिकली दूध पी के आप स्वस्थ रहें ये कंपलसरी नहीं है, तो माँ का दूध है वही बच्चे के लिए सबसे अच्छा होता है। उसके बाद बहुत सारे ऑप्शंस हैं खाने में, तो दूध पे ही पूरी डिपेंडेंस हो ऐसा लाजमी नहीं है। सेकेंड सबसे कॉमन एलर्जी की चीज़ है वो है पीनट्स, मूंगफली। और जनाब ये जो मूंगफली की एलर्जी है ये होती है लाइफ लॉन्ग। तो किसी को एक बार होगी, जैसे मेरी लाइफ लॉन्ग है वो ड्रम स्टिक वाली, तो आप मैं ट्रैवल करता हूँ तो साथ में एक सिट्रिजिन की जो पत्ता है वो तो मेरे बैग में रहती है हमेशा। पता नहीं कौन सी, और खासकर साउथ में तो थोड़ा और अब कई बार इंटरेस्टिंग चीज़ें हो जाती हैं। नवीन मिश्रा जी स्वागत है आपका। अभी एक बात बता दूं, एक फाइव स्टार होटल में खा रहे हैं और मुंबई में सूप पी रहे हैं। सूप में लिखा था आ, किसी चीज़ का शोरबा, हाँ वेजिटेबल शोरबा। अब वो शोरबा पी रहे हो आप और पीने के पाँच मिनट के अंदर में ही मेरे कान गर्म होने लग गए। तो मैंने वो जो शेफ थे उनको इशारा करके बोला एक मिनट आइए, इसमें आपने ड्रमस्टिक डाला है क्या? तो बोले नहीं सर बिल्कुल ही ड्रमस्टिक नहीं, ये तो वेजिटेबल है। मेरी हालत इतनी जल्दी खराब होने लगी कि टेबल पे बैठे बैठे मेरे चेहरे में सूजन आने लगी। छः से दस मिनट के अंदर में मैंने इमीडिएटली सिट्राजिन खाया, खाना कंटिन्यू किया। अब सिट्राजिन के असर से एलर्जिक रिएक्शन तो कम हो गए, लेकिन मेरे सांस लेने की तकलीफ बढ़ने लगी, चेहरा फूलने लगा। मैंने शेफ को बोला आप वापस चेक कीजिए, मैं डैम श्योर हूं कि इसमें जरूर इसमें ड्रमस्टिक मिला हुआ है। तो वो वापस गए, उन्होंने बाद में आके हाथ जोड़ के माफी मांगी और बोला कि सर हम बहुत माफी मांगते हैं आपसे, वेजिटेबल स्टॉक जो हम बनाते हैं ना, जो सूप में डालते हैं, उसमें हमने ड्रमस्टिक उबाला था। और भाई साहब उसके बाद जो हालत हुई है, मैं घर तो आ गया, प्रोग्राम पूरा खत्म नहीं कर पाया, बट वहां से एक दो घंटे घर आने को लगे हैं। आ, मेरी आंखें सूज गई थी पूरी। अगले दिन सुबह उठा तो आंखें एकदम खुल नहीं रही थी और छुट्टी लेनी पड़ी। उसके एक दिन बाद फ्लाइट लेके हमें साउथ में किस प्रोग्राम के लिए जाना था। तो एलर्जिक रिएक्शंस आपको, तो मैं तो देखता रहता हूँ कि कहाँ ड्रमस्टिक वाली चीज़ें उनको अवॉइड करें, तो भगवान न करें आपको ऐसी किसी चीज़ से एलर्जी हो जो आपको पता ना हो और आप तकलीफ में आए।
तो तीसरी सबसे कॉमन एलर्जी वाली चीज़ है खाने में, वो है अंडा। बच्चों में ये देखा गया है, हालाँकि हालाँकि हाय श्वेतांक, काफ़ी बच्चे ये अंडे की जो एलर्जी है ना, इससे निकल जाते हैं समय के साथ आगे बढ़ते बढ़ते। मछली से एलर्जी देखी गई है लोगों में, तो ये अलग अलग इंपॉर्टेंट, और ये जो डॉक्टर्स ने लिस्ट किया है एलर्जेंस के हिसाब से, तो मैं वापस रिपीट करूँगा। नंबर वन पे है cow's milk, number two peanuts, number three में अंडे हैं, मछली है नंबर चार पे, नंबर पाँच पे आती है नट्स, जो अलग अलग तरह के जो ड्राई फ्रूट्स हैं उनमें कुछ लोगों को एलर्जी होती है, और ये भी लाइफ लॉन्ग होती है। तो अगर किसी को ड्राई फ्रूट्स में से किसी एक चीज़ से एलर्जी हो गई तो उनको संभल के रखना है उस चीज़ से हमेशा हमेशा के लिए कि ये तकलीफ हो सकती है उनको। और एक और कॉमन एलर्जी वाली चीज़ है शेल फिश, शेल फिश, जो आ, एक तरह से क्या बोलूँ आपको, केकड़े हैं या फिर ये प्रॉन्स हैं, टाइगर प्रॉन होता है बड़ा वाला, वो इन सब चीज़ों से भी एलर्जी देखी। मेरे मित्र हैं एक, उनको सी फूड की एलर्जी होती है, तो बड़ा कॉमन है। सोयाबीन से लोगों में एलर्जी देखी है नंबर सात पे। नंबर आठ पे जो एलर्जी जो दुनिया में भी है और इंडिया में भी देखी गई है वो है गेहूँ से। और ये इतनी, क्या बताऊं, डिफिकल्ट है इस चीज को पकड़ना कि किसी को गेहूं से एलर्जी हो रही है और यहाँ तो हम कॉमनली खाते रहते हैं, हमेशा खाते रहते हैं। जब तक ये पता चलती तब तक आदमी की हालत बहुत, क्योंकि आप रेगुलरली खा रहे हैं और आपकी बॉडी उसको वायलेंटली उसके अगेंस्ट में अटैक करती है। पुष्कर भाई स्वागत है आपका। तो गेहूं की एलर्जी पता चलते चलते काफी तकलीफ हो जाती है, इसलिए, और ये इतनी इतनी घुसा है हमारे खाने में, हर जगह हर तरफ गेहूं की, हम उसको एक बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स मान के खा तो रहे हैं, लेकिन वो हमें बहुत नुकसान भी कर रहा है। तो मैं गेहूं के बारे में बहुत डिटेल में आपसे बात करूंगा, एक दूसरे दिन करूंगा, क्योंकि एक टॉपिक है वो जिसमें हमें काफ़ी समय लगेगा। बट एक मोटा मोटा आपको बता देता हूं कि चावल को बहुत ज़्यादा बदनाम किया गया कि चावल से मोटापा होता है, चावल में सबसे ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं। हालांकि जिस तरह की जेनेटिक मॉडिफिकेशन गेहूं ने देखी है, शायद चावल ने भी उतनी नहीं देखी। तो चावल गेहूं में से मेरा खुद का प्रेफरेंस चावल एनी डे। तो मैं रोटी अवॉइड करता हूँ हमेशा। चावल में भी आ, कौन से तरह की, जो अनपॉलिश्ड राइस होते हैं, लाल वाली चावल भी, बट वो उसको पकाने में ज़्यादा समय लग जाता है तो मैडम आजकल नहीं देती हैं वो। तो जितना कम पॉलिश्ड चावल होता है उतना अच्छा होता है। क्यों? क्योंकि उसके ऊपर से जो विटामिन ई है वो निकल जाती है पॉलिश करने के दौरान। नौवें नंबर पे जो एलर्जन है जिससे एलर्जी सबसे कॉमन देखी गई वो तिल। तो तिल से लोगों को एलर्जी हो जाती है। और दसवें नंबर पे है मक्का, कुछ लोगों को मक्के की एलर्जी होती है। कुछ लोगों को ग्यारहवें नंबर पर है अलग अलग मसाले, जैसे कुछ लोगों को सरसों से होती है, कुछ लोगों को धनिया से एलर्जी। मेरे एक मित्र हैं, उनको धनिया से एलर्जी, वो खा नहीं सकते। अगर उनके खाने में धनिया का पत्ता आ जाए तो उनको अच्छा तो नहीं लगता, साथ में खाने का स्वाद भी नहीं लगता उनको। आपको आश्चर्य होगा जानकर, कुछ लोगों को धनिया के पत्ते का स्वाद घास के जैसा पता चलता है उनको तो उनमें, उनके मुँह में वो संवेदन, वो जीन नहीं है जो डिसिफर कर पाए कि इसका स्वाद कैसा होता है, इसका गंध कैसा होता है। और आखिरी जिस कैटेगरी में मेरी एलर्जी आती है वो फ्रूट्स और वेजिटेबल से भी कुछ लोगों को एलर्जी होती है। तो अपने एलर्जेंस को जानें और उससे बचने की कोशिश करें। हालाँकि किसी को भी किसी भी चीज़ से एलर्जी हो सकती है, ये एलर्जी के डेफिनेशन में ही लिखा हुआ है। तो ये थी आज की हमारी टॉपिक, इंटरेस्टिंग टॉपिक, जिसमें हम बात करना चाहते थे आपसे कि फूड एलर्जी और वीट के क्या इंपैक्ट है, बट वीट का इंपैक्ट हम किसी दूसरे एपिसोड में करेंगे। और मैं आप सबसे रिकमेंड करूँगा कि आप एक बार चेक करें डॉक्टर कॉलिन टेलर, उनके काम को, जो कलिनरी हिस्टोरियन है बेस्ड आउट ऑफ शिकागो। मैं लिंक डालूँगा उनकी वेबसाइट की और मैं वो किताब बिल्कुल पढ़ने वाला हूँ क्योंकि दोनों चीज़ें मेरे इंटरेस्ट की हैं, हिस्ट्री भी और फूड भी। तो किताब का नाम है feasts and fast, a history of food in India. साथ के साथ जो खाने में शौकीन लोग हैं, अभी हमने किताब खत्म की है साई परांजपे जी की, पंगत नाम है, और ये बहुत ही अच्छी डॉक्यूमेंट्री है, बहुत अच्छा संकलन है महाराष्ट्र के अलग अलग क्विजीन्स के ऊपर में, बड़ी सिंपल सी रेसिपीज भी दी गई हैं। तो अगर आपको फूड से रिलेटेड किताब पढ़ने में शौक है तो आप पंगत पढ़ के देखिएगा। हालाँकि मैं आपसे रिकमेंडेशन फिर वापस पढ़ने के बाद शेयर करूँगा फीस्ट एंड फास्ट जो डॉक्टर कोलिन टेलर सेन ने लिखी है, उसके बारे में बात करेंगे। वैदिक चीज़ों के खाने के ऊपर में मुझे बहुत इंटरेस्ट आया कि हमारे पूर्वज किस तरह का खाना खाते थे और उसके हेल्थ बेनिफिट्स क्या हैं, और राजसिक, तामसिक और सात्विक, ये जो कॉन्सेप्ट है ये क्या है, इसके ऊपर हम डीप डाइव करेंगे। और आप सबसे जो फिलॉसफी है आयुर्वेदा में और वैदिक काल से जो खाने की थी, जो शायद हम धीरे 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 वेस्टर्न कल्चर के संपर्क में आकर भूलते चले गए, उसमें थोड़ा डीप डाइव करके आपसे कुछ शेयर करने की कोशिश करेंगे। आप लोग भी अपने अपने जो ख्याल हैं उसको शेयर कीजिएगा, बताइएगा कि आपके खाने के ऊपर में खासकर जो हिस्टोरिकली ट्रेडिशनल खाना था हमारा, जो हमारे दादी, हमारी परदादी, हमारे जो गाँव में बनता था, उसके पीछे क्या लॉजिक था, हजारों साल से खाकर लोग उसको कैसे स्वस्थ रह पाते थे। और अभी जो बहुत सारा प्रोसेस्ड चीज़ें जो हम खाने लग गए हैं, चीनी बहुत ज़्यादा खाने लग गए हैं, मैदा बहुत ज़्यादा खाने लग गए हैं, गेहूँ बहुत ज़्यादा खाने लग गए हैं, उसके स्वास्थ्य पे क्या प्रभाव होते हैं, इसके बारे में बात करेंगे। हाय नेहा, आप पूछ रहे हैं what is your thought about brown rice, can we consider this better than the routine white rice for use? Of course, sure, hundred percent. Brown rice, Kerala rice जो होती है नेहा, आप, मैं आजकल केरला में भी जाके बोलता हूँ कि मुझे ट्रेडिशनल राइस दो, तो कई जगह पे वहाँ भी बोलते हैं कि वहाँ के लोगों ने खाना बंद कर दिया। हालाँकि कुछ जो ट्रेडिशनल जॉइंट्स हैं जहाँ पे आपको खाना मिलता है केरला में, तो वहाँ भी, भी आपसे पूछेंगे which rice would you like to take, would you like to take the Kerala rice और would you like to take the white rice. तो brown rice is absolutely recommended, one of the most healthy low glycemic foods available.
गुड फॉर हेल्थ. हम और डिटेल में बात करेंगे जिस दिन हम अगले टॉपिक में जब भी हम गेहूँ की बात करेंगे और किस तरह से ग्लूटेन इंटॉलरेंस होती है, किस तरह से लीकी गट होती है गेहूँ खाने से और अलग अलग तरह की बीमारियाँ जो गेहूँ के ज़्यादा इस्तेमाल से हमारे सोसाइटी में आई है उसके बारे में बात करेंगे। तो नेहा बिल्कुल निसंकोच ब्राउन राइस खा सकती हैं, रिकमेंडेड है, डॉक्टर मार्क हाइमन साहब भी इसकी बात करते हैं। तो आज के ये टॉपिक यहीं पे विराम देते हैं और आप सबसे फिर अगले वीक में मिलेंगे एक अच्छी इंटरेस्टिंग एक्साइटिंग टॉपिक लेकर के। वो खाने से रिलेटेड रहेगा, वैदिक फूड से रिलेटेड रहेगा, आयुर्वेदा में खाने का क्या महत्व है उससे रिलेटेड रहेगा। तो आप सब अपना ख्याल रखें और आज जो वीकेंड की शाम है उसको एंजॉय करें। हम लोग वापस मिलते हैं अगले वीक में, तब तक शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए और stay safe. See you all, bye.